के फर्स्ट चैप्टर को, जिसका टाइटल है the third level, written by Jack Finney. तो स्टूडेंट्स, ये जो चैप्टर है बहुत ही कंफ्यूजिंग है। इसमें राइटर ने रियलिटी और फैंटेसी को मिक्स करके एक स्टोरी लिखी है। ये एक साइंस फिक्शन की तरह है। एक्चुअली इस चैप्टर में क्या होता है कि अमेरिका में एक ग्रैंड सेंट्रल रेलवे स्टेशन है जहां पर दो लेवल है। दो लेवल का मीनिंग हम कुछ सीढ़ियां उतरते हैं नीचे की तरफ और फर्स्ट लेवल आता है और वहां पर ट्रेन चलती है। फिर हम कुछ सीढ़ियां और उतरते हैं तो सेकंड लेवल आता है, वहां पर भी ट्रेन चलती है, लेकिन कोई Third Level नहीं है। लेकिन इस लेसन का जो नरेटर है जिसका नाम चार्ली है, वो कहता है कि Third Level है और मैं वहां पर होकर आया हूँ। वो ऐसा क्यों कहता है, कैसे वो वहां पर होकर आता है, क्या वो वहां पर गया था या नहीं गया था, ये हमें लेसन पढ़ के पता चलेगा। और लेसन के एंड में मैं आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगा। तो पहले हम इस लेसन को पढ़ते हैं। The presidents of the New York Central and the New York, New Haven and Hartford Railroads will swear on a stack of timetables that there are only two. जो प्रेसिडेंट्स हैं न्यूयॉर्क सेंट्रल के, न्यूयॉर्क के, न्यू हेवन के और हार्टफोर्ड रेल रोड्स के, वो कसम खाते हैं टाइम टेबल्स के ढेर पर, पाइल पर कि सिर्फ दो ही हैं, मतलब ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के दो ही लेवल हैं। But I say there are three because I have been on the third level of the Grand Central Station. लेकिन मैं कहता हूँ कि तीन लेवल हैं क्योंकि मैं Third Level पर ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के होकर आया हूँ। Yes, I have taken the obvious step. हाँ, मैं वहां पे गया हूँ, मैंने वहां कदम रखा है। I talk to a psychiatrist friend of mine among others. मैंने कई अपने दोस्तों से बात की और उसमें से एक साइकेट्रिस्ट फ्रेंड से भी बात की। साइकेट्रिस्ट कौन होते हैं? जो मेंटल इल लोग होते हैं उनका इलाज करते हैं। तो मैंने उससे भी बात की। I told him about the third level at Grand Central Station and he said it was a waking dream wish fulfilment. मैंने अपने फ्रेंड से कहा, जो साइकेट्रिस्ट था, मैंने उसे Third Level के बारे में बताया जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन में है, और उसने क्या कहा, ये क्या है, एक वेकिंग ड्रीम विश फुलफिलमेंट है। वेकिंग ड्रीम विश फुलफिलमेंट मतलब कि ये मेरी एक इच्छा थी जो पूरी हो गई है, डे ड्रीम में हो गई है या नाइट ड्रीम में हो गई है, ये मेरी इच्छा सपने में पूरी हुई है, ऐसा रियल में नहीं हुआ। He said I was unhappy. उसने कहा कि मैं अनहैप्पी था, मैं खुश नहीं था। That made my wife kind of mad. इससे तो मेरी जो वाइफ है एक तरीके की पागल हो जाएगी। But he explained that he meant the modern world is full of insecurity, fear, war, worry and all the rest of it, and that I just want to escape. मेरे फ्रेंड ने क्या एक्सप्लेन किया कि जो आज का मॉडर्न वर्ल्ड है वो किससे भरा हुआ है? इनसिक्योरिटी से, फियर से, वॉर से, वरी, चिंताओं से, इन सब चीज़ों से भरा हुआ है।
और मैं इन सब चीज़ों से एस्केप करना चाहता हूँ, बचना चाहता हूँ। तो मैंने आगे से कहा, वेल who doesn't, कौन नहीं बचना चाहता? ऐसी चीजों से तो सब बचना चाहते हैं। Everybody I know wants to escape. हर कोई वो पर्सन जिसे मैं जानता हूं सब एस्केप करना चाहते हैं, सब बचना चाहते हैं। But they don't wander down into any third level at Grand Central Station. लेकिन सब Third Level में तो नहीं पहुंच जाते। तो जो नरेटर है वो अपनी आर्ग्यूमेंट दे रहा है, कहते हैं कि सब लोग ऐसे बचना चाहते हैं इनसिक्योरिटी से, फियर से, वॉर से, वरी से, हरी एंड वरी की लाइफ से तो सब बचना चाहते हैं, लेकिन सब Third Level में तो नहीं पहुंच जाते ना, तो मैं कैसे Third Level में चला गया? That means Third Level है। But that's the reason he said. लेकिन मेरे साइकेट्रिस्ट फ्रेंड ने कहा कि यही रीजन है। And my friends all agreed, और मेरे बाकी जितने भी दोस्त थे वो भी एग्रीड हो गए उसके साथ। Everything points to it they claimed. मेरे दोस्तों ने ये क्लेम किया कि हर चीज इस तरफ इशारा करती है। My stamp collecting for example, जो मैं स्टैम्प्स को कलेक्ट करता हूं, that's a temporary refuge from reality. वो भी एक टेम्परेरी रिफ्यूज है, मैं टेम्परेरी बचना चाहता हूं रियलिटी से। तो नरेटर ने आगे से कहा कि अगर तुम कह रहे हो कि जो मैं स्टैम्प कलेक्ट करता हूं ये मेरा टेम्परेरी रिफ्यूज है, वेल मे बी शायद ऐसा हो, but my grandfather didn't need any refuge from reality. लेकिन जो मेरे ग्रैंडफादर थे उनको तो कोई जरूरत नहीं थी रियलिटी से बचने की। Things were pretty nice and peaceful. जो हालात थे बड़े अच्छे थे और पीसफुल थे। इन his day, जब मेरे ग्रैंडफादर जिंदा थे तो उस समय हालात तो बिल्कुल पीसफुल थे। फ्रॉम ऑल I here, सबसे मैं यही बात सुनता हूँ। And he started my collection, और उन्होंने ही ये जो मेरी स्टैम्प कलेक्शन है उसको शुरू किया था। तो फिर उन्होंने क्यों शुरू किया? जब उस समय सब कुछ ठीक ठाक था, पीसफुल था, तो उन्होंने क्यों शुरू किया? अगर मैं स्टैम्प कलेक्ट करता हूं तो आप क्या कहते हैं कि ये मेरा टेम्परेरी रिफ्यूज है, मैं बचना चाहता हूं, एस्केप करना चाहता हूं हरी एंड वरी वाली लाइफ से। जब पहले हरी एंड वरी वाली लाइफ नहीं थी मेरे ग्रैंडफादर के टाइम, तो उन्होंने स्टैम्प कलेक्ट करना क्यों शुरू किया? It is a nice collection too, ये अच्छी कलेक्शन भी है। Blocks of four of practically every US issue, जो जो स्टैम्प हैं यूएस की, इसमें सारी स्टैम्प हैं इस कलेक्शन में। First day covers, first day covers भी हैं। फर्स्ट डे कवर क्या होते हैं आगे चैप्टर में आएगा, तब मैं आपको बताऊंगा। And so on. President Roosevelt collected stamps too, you know. और नरेटर ने कहा कि जो प्रेसिडेंट रूजवेल्ट थे वो भी कलेक्ट करते थे स्टैम्प्स को। तो मेरे ग्रैंडफादर भी कलेक्ट करते थे, प्रेसिडेंट रूजवेल्ट भी कलेक्ट करते थे, तब कोई बात नहीं। लेकिन अगर मैं कलेक्ट करता हूं तो आप कहते हो I want to escape from रियलिटी। तो आगे नरेटर क्या कहता है, anyway here is what happened at Grand Central. Anyway क्या हुआ ग्रैंड सेंट्रल में मैं आपको बताता हूँ। One night last summer I worked late at the office. एक रात पिछली गर्मियों में मैंने ऑफिस में लेट तक काम किया। I was in a hurry to get uptown to my apartment, so I decided to take the subway from Grand Central because it's faster than the bus. तो मुझे जल्दी थी अपने अपार्टमेंट में पहुंचने की, इसलिए मैंने क्या डिसाइड किया कि मैं सबवे से जाऊंगा ग्रैंड सेंट्रल के, क्योंकि ये फास्टर है बस से। बस से मैं लेट पहुंचूंगा और अगर यहाँ से जाऊंगा तो मैं जल्दी पहुंच जाऊंगा। यहाँ से मैं ट्रेन पकड़ूंगा और जल्दी पहुंच जाऊंगा ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन से। Now I don't know why this should have happened to me. अब मुझे नहीं पता कि मेरे साथ ये क्यों होना चाहिए था। I am just an ordinary guy named Charlie, 31 year old. मैं एक आम इंसान हूँ, ऑर्डिनरी मैन हूँ। मेरा नाम चार्ली है और मेरी एज 31 ईयर है। And I was wearing a tan gabardine suit and a straw hat with a fancy band. उस दिन मैंने क्या पहना हुआ था? टैन कलर का गैबर्डाइन सूट पहना हुआ था। गैबर्डाइन जो एक तरीके का क्लोथ होता है, और मैंने स्ट्रॉ वाली हैट पहनी हुई थी और जिसके ऊपर एक फैंसी बैंड था, ऐसी हैट उसने पहनी हुई थी, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं। I passed a dozen men who look just like me. मैं कई आदमियों के पास से निकला जो मेरी तरह ही दिखाई दे रहे थे। And I wasn't trying to escape from anything, और मैं किसी भी चीज से बचने की कोशिश नहीं कर रहा था। I just wanted to get home to Louisa my wife. मैं बस अपने घर जल्दी पहुंचना चाहता था अपनी वाइफ लुइजा के पास। I turn into Grand Central from Vanderbilt Avenue. मैं ग्रैंड सेंट्रल में टर्न कर गया, कहां से? वेंडरबिल्ट एवेन्यू से, ये एक प्लेस का नाम है। And went down the steps to the first level, और मैं कुछ सीढ़ियों से नीचे उतरा और फर्स्ट लेवल पर चला गया। Where you take trains like the twentieth century, जहां पे तुम्हें ट्रेन मिल जाती हैं, जैसे कि ट्वेंटियथ सेंचुरी में ट्रेन होती है, वो ट्रेन हमें वहां से मिल जाती है। Then I walk down another flight to the second level, तब मैं कुछ सीढ़ियां और नीचे की तरफ गया सेकेंड लेवल पर जाने के लिए। Where the suburban train leave from, उस सेकेंड लेवल से सबर्बन ट्रेन चलती हैं। सबर्बन ट्रेन कौन सी होती हैं? जो सिटी के आउटस्कर्ट में जाती हैं, सिटी के बाहर भी जाती हैं। तो वहां से मैं किस में डक्ट कर गया, मैं किसके अंदर चला गया? एक आर्च डोरवे में, एक ऐसा डोरवे जो आर्च शेप का बना हुआ था, मेहराब टाइप बना हुआ था। हेडिंग फॉर the Subway, और मैं सबवे के लिए जा रहा था। एंड गॉट लॉस्ट, और वहां पर मैं खो गया। That's easy to do, ऐसा करना इजी है। I have been in and out of Grand Central hundreds of time, but I am always bumping into new doorways and stairs and corridors. मैं कई बार ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के बाहर और अंदर गया हूँ और क्या होता है, हर बार मुझे मिल जाते हैं नए नए डोरवे। मैं नए नए डोरवे से टकरा जाता हूँ, नई नई सीढ़ियाँ मुझे मिलती हैं और नए नए कॉरिडोर्स, गलियारे भी मुझे मिलते हैं। Once I got into a tunnel about a mile long and came out in the lobby of Roosevelt Hotel. एक बार तो क्या हुआ, मैं एक टनल में चला गया जो एक मील लॉन्ग थी और जब मैं बाहर निकला, कहाँ से बाहर निकला, एक रूजवेल्ट होटल था, उसकी लॉबी में से मैं बाहर निकल आया। अनदर टाइम, और एक बार क्या हुआ, I came up in an office building on 46 street 3 blocks away. मैं बाहर कहाँ से निकला, एक ऑफिस बिल्डिंग से जो 46 स्ट्रीट में है, 3 blocks away. Sometimes I think Grand Central is growing like a tree. कभी कभार तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है ये एक पेड़ की तरह ग्रो हो रहा है। यहाँ पर वो एक ट्री से ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन को कंपेयर कर रहा है। तो कहता है एक पेड़ की तरह जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है वो ग्रो कर रहा है। Pushing out new corridors and staircases like roots. ये बाहर निकालते रहता है नए नए कॉरिडोर्स, नए नए गलियारे और सीढ़ियाँ, स्टेयरकेसेस। जैसा कि पेड़ अपनी जड़ों को बढ़ाते रहता है, ऐसे ही ग्रैंड सेंट्रल में से नए नए कॉरिडोर्स और स्टेयरकेसेस बाहर निकलते रहते हैं। जैसे कि पेड़ अपनी जड़ों को बढ़ाता है अंडरग्राउंड में, क्योंकि जो जड़ें होती हैं वो जमीन के अंदर होती हैं, तो ये जो स्टेशन है ये भी अंडरग्राउंड है, इसका फर्स्ट लेवल भी और सेकंड लेवल भी। तो उसे ऐसा लगता है जैसे कि पेड़ अपनी जड़ों को बढ़ाता है, ऐसे ही ये स्टेशन नए नए कॉरिडोर, स्टेयरकेसेस, रूट्स की तरह निकालते रहता है। There is probably a long tunnel that nobody knows about feeling its way under the city right now on its way to Times Square and maybe another to Central Park. तो नरेटर क्या कहता है कि शायद कोई लॉन्ग टनल है जिसके बारे में किसी को भी पता नहीं है और वो इस शहर के नीचे से निकल रही है। एक टनल जो टाइम स्क्वायर की तरफ जाती है, दूसरी शायद सेंट्रल पार्क की तरफ जाती है। And maybe because for so many people through the years Grand Central has been an exit, a way of escape, maybe that's how the tunnel I got into, but I never told my psychiatrist friend about that idea. तो आगे वो क्या कहता है, जो नरेटर है वो कहता है शायद कई लोगों के लिए कई सालों से ये जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है वो एक एग्जिट रहा है, यहाँ से लोग एग्जिट करते रहे हैं, निकलते रहे हैं और ये एक वे ऑफ एस्केप रहा है, बचने का तरीका रहा है। शायद इसीलिए मैं एक टनल में घुस आया हूँ, लेकिन ये बात मैंने अपने साइकाट्रिस्ट फ्रेंड को कभी भी नहीं बताई। तो इन लाइनों से हमें ये बात पता चलती है कि वो एस्केप करना चाहता था आज की जो हरी एंड वरी वाली लाइफ है उससे एस्केप करना चाहता था। लेकिन ये बात उसने अपने डॉक्टर दोस्त को जो साइकेट्रिस्ट था उसको कभी भी नहीं बताई। अब आगे क्या होता है? The corridor I was in began angling left and slanting downward and I thought that was wrong. जिस कॉरिडोर में था मैं वो लेफ्ट की तरफ मुड़ गया और स्लांट झुकाव हो गया उसका नीचे की तरफ। And I thought that was wrong, और मैंने सोचा कि वो गलत था। But I kept on walking, लेकिन मैं चलता रहा। All I could hear was the empty sound of my own footstep and I didn't pass a soul. मुझे सिर्फ अपना ही साउंड, अपने ही फुटस्टेप का साउंड सुनाई दिया और मेरे पास से एक भी पर्सन नहीं निकला। Then I heard that sort of hollow roar ahead that means open space and people talking. तब मैंने क्या सुना, एक खोखली सी आवाज सुनी, खोखला सा शोर सुना आगे की तरफ। इसका मीनिंग था कि कोई ओपन स्पेस है आगे और वहां पे लोग बातें कर रहे थे। ओपन स्पेस में जो लोग बातें कर रहे थे उनका जो साउंड था वो गूंज रहा था। The tunnel turn sharp left, जो वो टनल थी वो शार्प लेफ्ट की तरफ मुड़ गई। I went down a short flight of stairs and came out on the third level at Grand Central Station. मैं थोड़ी सी सीढ़ियां नीचे उतरा और मैं जब बाहर निकला तो मैं Third Level पर था ग्रांड सेंट्रल स्टेशन के। For just a moment I thought I was back on the second level. एक मोमेंट के लिए तो मुझे ऐसा लगा कि मैं सेकेंड लेवल पर वापस आ गया हूँ। But I saw the room was smaller, there were fewer ticket windows and train gates and the information booth in the centre was wood and old looking. लेकिन मैंने क्या देखा, वहाँ का जो रूम था वो बिल्कुल छोटा सा था, वहाँ पर बहुत ही कम टिकट विंडोज थी और बहुत ही कम ट्रेन गेट्स थे और वहाँ पर जो इंफॉर्मेशन बूथ था सेंटर में वो लकड़ी का बना हुआ था और वो क्या था, ओल्ड लुकिंग था। बिल्कुल वैसा लग रहा था जैसे कि पुराने किसी टाइम में होता होगा कोई railway station. And the man in the booth wore a green eye shade, और वो मैन जो बूथ के अंदर बैठा था, इंफॉर्मेशन बूथ के अंदर, उसने क्या पहना हुआ था, ग्रीन कलर का आई शेड, मतलब ग्रीन कलर का चश्मा पहना था, and long black sleeve protectors, और लंबे ब्लैक कलर के स्लीव प्रोटेक्टर्स पहने हुए थे, जैसे कि हम ग्लव्स पहन लेते हैं हाथों में और पूरी स्लीव्स में हम प्रोटेक्टर्स पहनते हैं। और चीज मैंने क्या नोटिस की वहां पर, the lights were dim and sort of flickering. वहां पर जितनी भी लाइट्स थी ना वो बहुत ही डिम थी और फ्लिकर कर रही थी, टिमटिमा रही थी। Then I saw why, तब मैंने देखा कि ये क्यों टिमटिमा रही हैं, हिल क्यों रही हैं। They were open flame gas lights. वो क्या थे एक्चुअली में, ओपन फ्लेम गैस लाइट्स, जैसे कि पुराने जमाने में हुआ करते थे जब इलेक्ट्रिसिटी नहीं हुआ करती थी।
तो इसलिए वो फ्लिकर कर रही थी लाइटें। There were brass spittoons on the floor and across the station a glint of light caught my eye. A man was pulling a gold watch from his vest pocket. तो वहां पे जितनी भी चीजें थी ना वो सब ऐसे थी जैसे कि एंशिएंट टाइम में, पुराने समय में हुआ करती थी। वहां पे उसने क्या देखा कि वहां पे कुछ ब्रास स्पिटून्स पड़े हुए थे, ब्रास के बने हुए स्पिटून्स जिन्हें हम पीकदान बोलते हैं, जिसमें लोग स्पिट वगैरह करते हैं, वो ब्रास स्पिटून्स पड़े हुए थे फ्लोर के ऊपर, फर्श के ऊपर। और कहता है स्टेशन पर मैंने सामने क्या देखा कि एक चमक लाइट की मेरी आंखों में एक लाइट सी पड़ी, तो मैंने क्या देखा, एक मैन ने अपनी गोल्ड वॉच निकाली, सोने की घड़ी निकाली अपनी वेस्ट पॉकेट से। वेस्ट उसने पहनी हुई थी जो जैकेट टाइप होती है, उससे घड़ी निकाली, क्योंकि पुराने जमाने में लोग ऐसी वॉच रखा करते थे। He snapped open the cover, glanced at his watch and frowned. उसने इसका कवर ओपन किया वॉच का, वॉच को देखा और फ्राउन और आईब्रोज को ऊपर कर लिया, जैसे कि टाइम को देखकर उसे ऐसा लगा बहुत लेट हो गया है। He wore a derby hat, a black four button suit with tiny lapels. उस आदमी ने एक डर्बी हैट पहनी हुई थी, वन काइंड ऑफ हैट होती है डर्बी हैट, उसने पहनी हुई थी। ब्लैक फोर बटन सूट पहना हुआ था और जिसके ऊपर टाइनी लेपल्स थे। टाइनी लेपल में छोटे छोटे लेपल्स थे, जो कोट ऊपर से मुड़ा हुआ होता है कॉलर से शोल्डर की तरफ, उन्हें हम क्या बोलते हैं, lapels. And he had a big black handle bar moustache, और उसकी क्या थी, बड़ी बड़ी ब्लैक कलर की हैंडल जैसी, जैसे कि किसी साइकिल का हैंडल होता है वैसी उसकी क्या थी, मुस्टाच, मूछे थी। Then I looked around and saw that everyone in the station was dressed like 1890 something. तब मैंने इधर उधर देखा और क्या नोटिस किया कि जितने भी लोग स्टेशन पर थे उन्होंने अपने आप को ड्रेस कर रखा था 1890 सेंचुरी की तरह, जैसे उस समय लोग कपड़े पहना करते होंगे वैसे सबने पहने हुए थे। I never saw so many beard, sideburns and fancy moustache in my life. मैंने कभी नहीं देखी थी इतनी ज्यादा लोगों की दाढ़ियां, बियर्ड, साइडबर्न्स, जो हम साइड में हेयर रखते हैं कानों के पास उन्हें साइडबर्न बोलते हैं, और फैंसी और फैशनेबल जो मुस्टाच थी, मूछें थी, मैंने ऐसी कभी भी नहीं देखी थी। ना दाढ़ियां देखी थी, ना साइडबर्न देखे थे, ना मुस्टाच मूछें देखी थी। A woman walked in through the train gate. एक वुमेन आई चलकर ट्रेन गेट से। She wore a dress with leg of mutton sleeves and skirt to the top of her high button shoes. उस वुमेन ने क्या पहना हुआ था, एक लेग ऑफ मटन स्लीव्स, जो उसने ड्रेस पहनी हुई थी उसकी जो स्लीव्स थी उसका स्टाइल क्या था, लेग ऑफ मटन, जो पुराना एक स्टाइल था। उसने हाई बटन शूज पहने हुए थे और स्कर्ट पहनी हुई थी। Back of her out on the track I caught a glimpse of a locomotive, a very small Currier and Evans locomotive with a funnel shaped stack, and then I knew. उस वुमन के पीछे रेल की पटरी पर मुझे किसकी झलक मिली, ग्लिम्स मिली, मुझे क्या दिखाई दिया? एक लोकोमोटिव। लोकोमोटिव हम किसको बोलते हैं? इंजन को, जो ट्रेन को पुल करता है। और very small Currier and Evans, कहता है वो छोटा सा करियर एंड इवास का लोकोमोटिव था जिसकी फनल शेप्ड स्टैक थी। उसके ऊपर जो स्टैक बनी हुई थी, जो चिमनी बनी हुई थी, वो फनल शेप की थी, जैसे कि कीप होती है उसी शेप की उसकी स्टैक बनी हुई थी, चिमनी बनी हुई थी। तब मुझे पता चल गया। क्या पता चल गया उसको? कि वो किसी पुराने टाइम में आ चुका है। To make sure I walked over to a newsboy and glanced at the stack of papers at his feet. ये पक्का करने के लिए कि मैं कहाँ हूँ, किस समय पर मैं आ चुका हूँ, मैं कहाँ चल कर गया एक न्यूज़ बॉय के पास जो न्यूज़पेपर बेच रहा था, और मैंने देखा पेपर का ढेर लगा हुआ था उसके पाँव के पास। It was the world. और जो न्यूज़पेपर था उसका नाम मैंने पढ़ा, न्यूज़पेपर का नाम था the World. And the World hasn't been published for years. और जो वर्ल्ड न्यूज़पेपर था वो तो कई सालों से पब्लिश ही नहीं हुआ था। The lead story said something about President Cleveland. जो मेन स्टोरी थी, जो न्यूज़पेपर में प्रिंट थी, मैंने पढ़ा, वो प्रेसिडेंट क्लीवलैंड के बारे में थी। I have found that front page since in the public library files and it was printed June 11, 1894. और मैंने ढूंढ लिया है उस फ्रंट पेज को कहाँ पर, पब्लिक लाइब्रेरी की फाइल में, और ये कब पब्लिश हुआ था, कब प्रिंट हुआ था, जून 11, 1894। मतलब जो चार्ली था वो कहाँ पर पहुंच गया, 1894 में पहुंच गया, पुराने टाइम में पहुंच गया, Third Level में जब वो गया। I turned toward the ticket windows, knowing that here on third level at Grand Central I could buy tickets that would take Louisa and me anywhere in the United States we wanted to go. मैं किस तरफ मुड़ा, टिकट विंडो की तरफ गया। मुझे पता था कि यहाँ पर Third Level पर ग्रांड सेंट्रल के मैं टिकट खरीद सकता हूँ जो मुझे और मेरी वाइफ को कहीं भी ले जा सकती है यूनाइटेड स्टेट में जहाँ हम जाना चाहते हैं। इन द ईयर 1894, 1894 में हम जहाँ चाहें वहाँ जा सकते हैं। And I wanted two tickets to Galesburg Illinois. तो आगे वो नरेटर हमें क्या कहता है, रीडर्स को कहता है, have you ever been there, क्या तुम कभी वहाँ गए हो गेल्सबर्ग में? It's a wonderful town still, ये अभी भी बहुत वंडरफुल टाउन है, बहुत ही ब्यूटीफुल और अच्छा टाउन है। With big old frame houses, huge lawns and tremendous trees whose branches meet overhead and roof the street. यहाँ पर बड़े-बड़े लकड़ी के घर हैं, बड़े-बड़े लॉन्स हैं और वहाँ पर बहुत बड़े-बड़े ट्रीज हैं, पेड़ हैं, जिनकी जो ब्रांचेस हैं, शाखाएं हैं, वो कहाँ मिलती हैं? ओवरहेड ऊपर एंड रूफ द स्ट्रीट और स्ट्रीट के ऊपर एक रूफ सी बना लेती हैं, छत सी बना लेती हैं। मतलब गेल्सबर्ग ऐसा है। And in 1894 summer evenings were twice as long और 1894 में वहाँ की जो समर इवनिंग्स हैं वो दो गुना ज़्यादा बड़ी हैं, लॉन्ग है। And people sat out on their lawns और जो लोग हैं वो कहाँ बैठे हैं? अपने अपने लॉन्स में बैठे हैं। The men smoking cigars and talking quietly जो मेन है वो सिगार को स्मोक कर रहे हैं और धीरे धीरे चुपचाप बातें कर रहे हैं। The women waving palm leaf fans और जो विमेन है वो पाम लीफ है, उनको फ़ैन बनाकर वो हवा दे रही हैं, अपने आप को पंखा कर रही हैं। With the fireflies all around in a peaceful world और जो फायरफ्लाइज हैं, जो जुगनू हैं, वो उड़ रहे हैं हर तरफ़ उस पीसफुल वर्ल्ड में। तो वो हमें ये बता रहा है कि 1894 का जो गेल्सबर्ग है वो बहुत ही पीसफुल है, इसलिए वो वहाँ जाना चाहता है। To be back there with the first world war still 20 years off, कहता है मैं वहाँ वापस पहुँच जाऊँगा और वहाँ पे तो अभी जो फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर है उसको होने में भी अभी 20 साल बचे हुए हैं। तो 20 साल बाद क्या होगी? फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर होगी, क्योंकि मैं वहाँ कब पहुंचूँगा? 1894 के टाइम पे। And world war second over 40 years in the future, और जो वर्ल्ड वॉर सेकेंड है उसको तो 40 इयर्स अभी पड़े हैं, वो फ्यूचर में होनी है। I wanted two tickets for that, मुझे दो टिकट चाहिए थी गेल्सबर्ग के लिए। The clerk figured the fare. He glanced at my fancy hatband, but he figured the fare. And I had enough for two coach tickets one way. जो क्लर्क था उसने कैलकुलेट किया मेरे फेयर को, मेरे किराए को। उसने फिर देखा मेरे फैंसी हैट बैंड को, शायद उसने पहले ऐसा हैट बैंड नहीं देखा था, लेकिन उसने फेयर को कैलकुलेट किया। मेरे पास इनफ मनी थी टू कोच टिकट के लिए वन वे, एक तरफ के लिए। But when I counted out the money and looked up, the clerk was staring at me. लेकिन जब मैंने मनी को गिना और ऊपर देखा, जो क्लर्क था वो मुझे घूर रहा था, स्टेयर कर रहा था। He nodded at the bill, उसने इशारा किया जो मेरे हाथ में नोट्स थे उसके ऊपर, और उसने कहा that are not money mister, ये मनी नहीं है मिस्टर। He said, उसने कहा, and if you are trying to skin me you won't get very far, और अगर तुम मुझे धोखा देने की कोशिश कर रहे हो तो तुम ज़्यादा दूर नहीं जा पाओगे। And he glanced at the cash drawer beside him, और उसने कैश ड्रॉर पर देखा जो उसके बिल्कुल पास था।
Of course the money was old style bills, half again as big as the money we use nowadays and different looking. Of course जो उसकी मनी थी वो ओल्ड स्टाइल की थी, पुराने स्टाइल की थी, और आज जैसी हम मनी यूज़ करते हैं उससे कम से कम हाफ ज़्यादा बड़ी थी और बिल्कुल अलग दिखाई दे रही थी। मतलब जो उसके पास नोट्स थे वो बिल्कुल अलग दिखाई दे रहे थे। I turned away and got out fast. मैं मुड़ा और जल्दी से बाहर निकल गया। There is nothing nice about jail even in 1894. उस जेल में जाना बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। और कौन सी जेल में? जो जेल 1894 की है। एंड that was that. और यही सब हुआ। I left the same way I came I suppose. मैं उसी रास्ते से वापस चला गया जिससे मैं आया था, मुझे ऐसा ही लगता है। Next day during lunch hour I drew three hundred dollars out of the bank, nearly all we had, and bought old style currency that really worried my psychiatrist friend. अगले दिन लंच आवर के समय मैंने अपने बैंक से थ्री हंड्रेड डॉलर्स निकलवा लिए, इतने ही पैसे हमारे पास थे, और उसके बदले में मैंने पुराने स्टाइल की करेंसी को खरीद लिया। इससे जो मेरा साइकेट्रिस्ट फ्रेंड था वो बहुत ही चिंता में आ गया, उसे चिंता होने लगी। You can buy old money at almost any coin dealers but you have to pay premium. आप ओल्ड मनी खरीद सकते हैं किसी भी कॉइन डीलर की शॉप पर जाकर, लेकिन आपको कुछ प्रीमियम देना पड़ता है, मतलब एक्स्ट्रा मनी देनी पड़ती है। My three hundred dollars bought less than two hundred in old style bills, but I didn't care. Eggs were thirteen cents a dozen in 1894. जो मेरे थ्री हंड्रेड डॉलर्स थे उसके बदले में मुझे 200 से भी कुछ कम मनी मिली, कुछ कम रुपीस मिले ओल्ड स्टाइल के, लेकिन मैंने परवाह नहीं की। जो एग्स थे उस समय 13 सेंट्स के डजन मिलते थे 1894 में। उसका कहने का मतलब है कि 1894 में चीज़ें बहुत सस्ती थी, महंगाई इतनी नहीं थी, इसलिए अगर मुझे कम भी पैसे मिले तो मैंने कोई भी चिंता नहीं की। But I have never again found the corridor that leads to the third level at Grand Central Station, although I have tried often enough. लेकिन मुझे कभी भी नहीं मिला वो कॉरिडोर, वो गलियारा कभी भी नहीं मिला जो किस तरफ ले जाता है, Third Level की तरफ ले जाता है ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पर। हालांकि मैंने कई बार कोशिश की। Louisa was pretty worried when I told her all this and didn't want me to look for the third level any more, and after a while I stopped. जब मैंने अपनी वाइफ लुइसा को ये बात बताई तो बहुत ज़्यादा वरिड हो गई, बहुत ज़्यादा चिंता उसे हो गई।
और वो नहीं चाहती थी कि मैं किसको ढूंढूं, Third Level को और ज़्यादा ढूंढूं। और थोड़े टाइम बाद मैं रुक गया, मैंने ढूंढना बंद कर दिया। I went back to my stamps और मैंने दोबारा स्टैम्प को कलेक्ट करना शुरू कर दिया। But now we are both looking every weekend because now we have proof that the third level is still there. लेकिन अब हम दोनों, मैं और मेरी वाइफ, हर वीकेंड को ढूंढते थे Third Level को, क्योंकि अब हमारे पास प्रूफ था कि Third Level अभी भी वहां पर है। My friend Sam Winner disappeared. मेरा एक फ्रेंड जिसका नाम सैम विनर था वो डिसअपियर्ड हो गया, गायब हो गया। नोबडी न्यू वेयर, किसी को भी नहीं पता था कहाँ चला गया। But I sort of suspected because Sam's a city boy and I used to tell him about Galesburg. लेकिन मुझे एक प्रकार का शक था क्योंकि जो सैम था वो शहरी लड़का था और उसे मैं बताया करता था गेल्सबर्ग के बारे में। I went to school there. जब मैं छोटा था तब मैं गेल्सबर्ग में था और स्कूल जाता था। एंड he always said, और वो हमेशा कहता था मेरा friend Sam Winner, he like the sound of place, कि जैसे तुम गेल्सबर्ग के बारे में बताते हो मुझे बहुत अच्छा लगता है। And that's where he is all right in 1894, और इस समय वो वही है बिल्कुल ठीक 1894 में। Because one night fussing with my stamp collection I found, well do you know what a first day cover is? क्योंकि एक रात जब मैं बड़ा एक्साइटेड होकर अपनी स्टैम्प्स को देख रहा था तो मुझे वहां क्या मिला। तो वो आगे कहता है, क्या तुम्हें पता है फर्स्ट डे कवर किसे कहते हैं? वो रीडर से पूछ रहा है कि फर्स्ट डे कवर किसे कहते हैं। तो अब हमें वो बताता है कि फर्स्ट डे कवर किसे कहते हैं। When a new stamp is issued, जब कोई नई स्टैम्प इशू की जाती है, स्टैम्प कलेक्टर्स बाय सम, जो स्टैम्प कलेक्टर हैं उनमें से कुछ खरीद लेते हैं, and use them to mail envelopes to themselves on the very first day of sale, और उन स्टैम्प को यूज करते हैं वो अपने आप को ही एनवलप मेल करते हैं पहले ही दिन। कैसे करते हैं? वो एनवलप लेते हैं, उसके ऊपर अपना ही एड्रेस लिखते हैं और उसके ऊपर स्टैंप लगा देते हैं और वो जो एनवलप है उन्हीं के एड्रेस पर वापस आ जाते हैं पहले ही दिन। And the post mark proves the date, और जो पोस्ट मार्क है, जो पोस्ट ऑफिस की ऊपर स्टैंप लग जाती है पोस्ट मार्क, उससे प्रूव हो जाती है डेट, और वो अपनी कलेक्शन में ये रख लेते हैं। The envelope is called a first day cover, उस एनवलप को फर्स्ट डे कवर कहते हैं। They are never open, उन्हें कभी खोला नहीं जाता है। You just put blank paper in the envelope, आप सिर्फ क्या करते हो, एक ब्लैंक पेपर रख देते हो उस एनवलप में। That night among my oldest first day covers I found one that shouldn't have been there. उस रात जो मेरे पुराने फर्स्ट डे कवर्स थे उनमें मैंने एक ऐसे फर्स्ट डे कवर को पाया जिसे वहां नहीं होना चाहिए था। बट there it was, लेकिन वो वहां पर था। It was there because someone had mailed it to my grandfather at his home in Galesburg. ये यहाँ पर इसलिए था क्योंकि किसी ने मेल किया था उस एनवलप को मेरे ग्रैंडफादर को उनके घर पर गेल्सबर्ग में। That's what the address on the envelope said. जो एड्रेस था एनवलप पर वो तो यही कह रहा था, उसके ऊपर यही एड्रेस लिखा हुआ था। And it had been there since July 18, और ये एनवलप वहां पर था जुलाई 18, 1894 से। The post mark showed that, जो पोस्ट मार्क था, जो स्टैंप थी, उससे यही पता लग रहा था। Yet I didn't remember it at all, फिर भी मुझे इसके बारे में कुछ याद नहीं था। The stamp was a 6 cent dull brown with a picture of President Garfield. जो स्टैंप थी वो 6 सेंट की थी, डल ब्राउन कलर की थी और उसके ऊपर पिक्चर किसकी थी? प्रेसिडेंट गारफील्ड की। Naturally when the envelope came to granddad in the mail, it went right into his collection and stayed there. Naturally क्या हुआ था, जब वो एनवलप आया मेरे ग्रैंड डैड को मेल में, तो ये सीधा चला गया उनकी कलेक्शन में और वहीं रहा। Till I took it out and open it, जब तक मैंने उसे बाहर नहीं निकाला और उसे खोला नहीं। The paper inside wasn't blank, it read. जो पेपर अंदर था उस एनवलप के अंदर वो ब्लैंक नहीं था, इसके ऊपर ये लेटर लिखा हुआ था। और ये एड्रेस कहाँ का था? गेल्सबर्ग का एड्रेस था। जो लेटर था वो चार्ली को एड्रेस था, चार्ली के लिए लिखा गया था। तो क्या लिखा था? Charlie, I got to wishing that you were right. मैं ये विश किया करता था कि तुम ठीक हो। Then I got to believing you were right. तब मुझे विश्वास हो गया कि तुम ठीक ही थे। एंड चार्ली, इट्स ट्रू, और चार्ली ये बात सच है। I found the third level, मुझे Third Level मिल गया है। I have been here 2 weeks, मैं यहाँ पर 2 हफ्तों से हूँ। And right now down the street at Deli's, और इस समय मैं स्ट्रीट में हूँ डेलिस के यहाँ। समवन is playing piano, कोई यहाँ पर पियानो बजा रहा है। And they are all out on the front porch singing sing Nellie home, और सब फ्रंट पोर्च पर खड़े हुए हैं और वो गा रहे हैं, सिंग नेली होम का गाना गा रहे हैं। I am invited over for lemonade, यहाँ पर मुझे इनवाइट किया गया है लेमनेड के लिए। Come on back Charlie and Louisa, Charlie and Louisa वापस आ जाओ। Keep looking till you find the third level, ढूंढते रहना जब तक कि तुम्हें मिल ना जाए third level. It is worth it, ये आने लायक है। बिलीव मी, मेरा विश्वास करना।
The note is signed Sam. जो नोट था उसके ऊपर साइन किसका था? सैम का, जो मेरा फ्रेंड डिसअपियर हो गया था उसी के साइन थे। At the stamp and coin store I go to, I found out that Sam bought eight hundred dollars worth of old style currency. उस स्टैम्प और कॉइन स्टोर पर जहां पर मैं जाता हूं, मुझे वहां जाकर पता लगा कि जो सैम है उसने एट हंड्रेड डॉलर की कीमत की ओल्ड करेंसी खरीदी। That ought to set him in a nice little hay feed and grain business. ये मनी उसे सेट कर देगी एक अच्छे hay feed and grain business में। वो वहां पर हे का जो घास फूस होती है उसका और गेहूं का बिजनेस करना चाहता था। He always said that what he really wished he could do. वो हमेशा ये बात कहता था कि वो विश करता है कि वो ये काम कर सके। And he certainly can't go back to his old business. और ये बात तो पक्की है कि वो अपने पुराने बिजनेस पर नहीं जा सकता, मतलब अपना पुराना बिजनेस नहीं कर सकता। Not in Galesburg, Galesburg में तो नहीं कर सकता। इन 1894 में, 1894 में वो अपना पुराना बिजनेस नहीं कर सकता। His old business, अपना पुराना business. Why Sam was my psychiatrist. वो अपना बिजनेस क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि जो सैम था वही मेरा साइकेट्रिस्ट फ्रेंड था। तो वो अपना पुराना काम वहां पर क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि पुराने टाइम में लोगों को टेंशन नहीं थी, हरी एंड वरी वाली लाइफ नहीं थी, इसलिए किसी को भी जरूरत नहीं होती थी किसी भी साइकेट्रिस्ट की, इसलिए वो पुराना काम नहीं कर पाएगा और अपना नया काम जो हे फीड एंड ग्रेन का बिजनेस है वो करेगा। तो यहाँ पे स्टूडेंट ये लेसन एंड होता है। लेकिन अगर हम लेसन को देखें, वो जो उसका साइकेट्रिस्ट फ्रेंड था जो कहता था कि Third Level एग्जिस्ट नहीं करता, ये तुम्हारा क्या है, वेकिंग ड्रीम विश फुलफिलमेंट है, वही कहां पर पहुंच गया? Third Level में पहुंच गया। ये कैसे हुआ? तो स्टूडेंट्स ये लेसन पढ़ने के बाद आपके माइंड में क्वेश्चन आ सकते हैं। कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं कि Third Level था या नहीं था। एक्चुअली में क्या था? Third Level नहीं था, क्योंकि एक ही टाइम पे हिस्ट्री के दो पीरियड एग्जिस्ट नहीं कर सकते, इसलिए Third Level नहीं था। वो एक्चुअली में Third Level में गया नहीं था, अपनी कल्पनाओं में ही गया था, रियलिटी में वो नहीं गया था, क्योंकि वो हमेशा सोचता रहता था गेल्सबर्ग के बारे में। उसके माइंड में एक ही बात रहती थी कि जो गेल्सबर्ग था वो बड़ा ही पीसफुल था। उसे ये भी लगता रहता था कि जो पुराना टाइम था वो बिल्कुल पीसफुल था और मुझे पुराने टाइम में ही जाना चाहिए। तो हमेशा पुराने टाइम के बारे में सोचता रहता था। जो लोग एक ही बारे में सोचते रहते हैं, एक ही चीज़ के बारे में बार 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 लगातार सोचते रहते हैं, तो वो कई बार क्या होता है कि वो चीज़ों को हेलुसिनेट करने लग जाते हैं। मतलब हेलुसिनेशन क्या होता है कि हमें वो चीज़ें भी दिखाई देने लग जाती हैं जो नहीं होती। उसका ध्यान तो हमेशा ही गेल्सबर्ग की तरफ रहता था, इसलिए वो जो वहां पे गया था वो अपनी कल्पनाओं में ही गया था। फिर आपके मन में ये क्वेश्चन उठेगा कि अगर वो अपनी इमेजिनेशन में गया था, अपनी फैंटेसी में गया था, तो ये लेटर कहाँ से आ गया उसके फ्रेंड सैम का। तो आप स्टूडेंट ये सोचें, एक पर्सन जो Third Level को क्रिएट कर सकता है अपने माइंड में, अपनी इमेजिनेशन में क्रिएट कर सकता है, तो क्या वो लेटर को इमेजिन नहीं कर सकता? एक लेटर को इमेजिन नहीं कर सकता? उसने इस लेटर को भी इमेजिन किया था। ये जो लेटर था और उसका जो Third Level में जाना था, ये क्रिएशन थी उसके अपने माइंड की। Actually he wanted to escape from the reality, he wanted to escape from the life of hurry and worry. वो इस टेंशन वाली लाइफ से निकल जाना चाहता था, हमेशा ही उस बारे में सोचता रहता था, इसलिए वो कल्पनाओं में वहां पे पहुंच गया। ये उसके लिए एक मीडियम ऑफ एस्केप था, वो रियलिटी से बचना चाहता था। एक्चुअली वो वहां पर कभी भी नहीं गया। तो यहाँ पर स्टूडेंट ये लेसन एंड होता है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये लेसन अच्छे से।